हेलो फ्रेंड्स, यहाँ हम लोग इस वीडियो में जेपीएससी अध्यक्ष यानी कि जेपीएससी के चेयरमैन के बारे में हम लोग जानकारी को देखेंगे, क्योंकि जेपीएससी अध्यक्ष का जो पद था वह खाली था। तो ये झारखंड करंट अफेयर्स से रिलेटेड है, तो आप लोगों को ये जानकारी को ध्यान रखना है, क्योंकि झारखंड के हो सकता है एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले जो यहाँ पर है जेपीएससी चेयरमैन के बारे में। तो झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन जेपीएससी के नए अध्यक्ष बनी मैरी नीलिमा केरकेट्टा। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि मैरी नीलिमा केरकेट्टा जो है वो जेपीएससी के नए अध्यक्ष के रूप में इनकी नियुक्ति हो गई है, यानी कि ये अब जेपीएससी के वर्तमान अध्यक्ष होंगे। तो यहाँ पर और चीज़ों को देख लेते हैं। मैरी नीलिमा केरकेट्टा पूर्व जेपीएससी अध्यक्ष अमिताभ चौधरी के निधन के बाद रिक्त पद पर स्थान ग्रहण करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इससे पहले जो पूर्व जेपीएससी अध्यक्ष थे अमिताभ चौधरी, ये इनका निधन हो गया था। इसके बाद में जेपीएससी अध्यक्ष का जो पद था वह खाली था, तो वहीं पर इनकी नियुक्ति हो गई है, यानी कि मैरी नीलिमा केरकेट्टा का नियुक्ति हो गया है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें यह है कि मैरी नीलिमा केरकेट्टा जेपीएससी की पहली महिला अध्यक्ष बनी। तो आप लोगों को ये जानकारी को ध्यान रखना है कि जेपीएससी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है, तो फर्स्ट फीमेल है वो भी है मैरी नीलिमा केरकेट्टा, और ये अभी वर्तमान में जेपीएससी के नया चेयरमैन या नया, नया अध्यक्ष बनी हुई है। और यह आप लोगों को क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है कि जेपीएससी के जो है वह फर्स्ट वोमेन चेयरमैन कौन है, तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि मैरी नीलिमा केरकेट्टा। अब जानते हैं मैरी नीलिमा केरकेट्टा को, तो यहाँ पर आप लोग थोड़े ध्यान, जानकारी को ध्यान रखेंगे कौन है ये मैरी नीलिमा केरकेट्टा। तो देखिए ये मैरी नीलिमा केरकेट्टा महाराष्ट्र कैडर की 1994 बैच की आईएएस अधिकारी रह चुकी हैं। तो ये आप लोग देख सकते हैं कि 1994 बैच की आईएएस अधिकारी रह चुकी हैं महाराष्ट्र कैडर से, और महाराष्ट्र सरकार में लोक स्वास्थ्य विभाग में प्रधान सचिव के पद पर रह चुकी हैं। ये आप लोगों को ध्यान रखना है, याद में रखना है कि महाराष्ट्र सरकार में ये लोक स्वास्थ्य विभाग में प्रधान सचिव के पद पर रह चुकी हैं और 1994 महाराष्ट्र कैडर की आईएएस अधिकारी भी रह चुकी हैं। इसके बाद में है मैरी नीलिमा केरकेट्टा झारखंड की राजधानी रांची के कांके की रहने वाली है। तो ये ध्यान रखेंगे झारखंड की राजधानी जो है रांची, रांची का ही एक खास जगह है कांके, तो कांके के ही रहने वाली हैं मैरी नीलिमा केरकेट्टा। तो ये इतना आप लोगों को जानकारी ध्यान रखना है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वह है कि जेपीएससी के जो वर्तमान अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति हुई है वह हुई है मैरी नीलिमा केरकेट्टा की, और इन्होंने जो है पूर्व अमिताभ चौधरी के निधन के बाद जो रिक्त स्थान था जेपीएससी अध्यक्ष वाला, वहाँ पर इनकी नियुक्ति हो गई है। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट यह है कि जेपीएससी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है मैरी नीलिमा केरकेट्टा। तो ये आप लोगों को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद रखना ही रखना है। तो ये झारखंड करंट अफेयर्स से रिलेटेड था, तो मैंने आप लोगों को बता दिया। हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आप लोग आसानी से बना सकते हैं।